Hello everyone, study with us में आपका एक बार फिर से स्वागत है और आज हम डिस्कस करने वाले हैं सुपर Important questions जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट है आपके नेट के एग्जाम्स के लिए। इस video में मैंने सभी Important questions लिए हैं जो इनमें से अधिकतर जो हैं ऑलरेडी प्रीवियस ईयर में पूछे गए हैं और ये आपकी रिवीजन के लिए सुपर Important है। अगर आप तैयारी कर रहे हैं NTA NET PAPER 1 के लिए तो आप हमारी पहले की वीडियोज़ को भी देख सकते हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दी गई है और ऊपर आई बटन पर क्लिक करके भी आप वो सभी वीडियोज़ को देख सकते हैं। तो चलिए video को शुरू करते हैं। Video पसंद आए तो लाइक ज़रूर करना और चैनल को subscribe नहीं किया तो ज़रूर कर लेना ताकि ऐसे वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको टाइम टू टाइम मिलते रहे। तो आज का जो पहला सवाल है वो ये है कि परियोजना विधि का मुख्य प्रतिस्थापक या प्रतिपादक होगा, ठीक है ना, या मुख्य प्रतिस्थापक कौन था, ठीक है। परियोजना विधि का मुख्य प्रतिस्थापक कौन था या कौन थे? तो सही जो आंसर है इसका वो है ऑप्शन नंबर ए, किलपैट्रिक को जो है परियोजना विधि का मुख्य प्रतिस्थापक माना जाता है, ठीक है। प्रतिस्थापक नहीं है, प्रस्थापक है, ठीक है, ये चीज़ आपको याद रखना है। तो किलपैट्रिक इसका सही आंसर हो गया। और अगर आपसे पूछे कि आ, मन मन मानचित्रण की अवधारणा जो है ये किसने दी है, तो ये दी है 1960 में दी गई थी। ये किसके द्वारा, तो टॉनी बुजान के द्वारा, ठीक है, टॉनी बुजान के द्वारा जो है ये विचारधारा दी गई थी या अवधारणा दी गई थी मान मन मानचित्र की। और अगर आपसे पूछ ले कि अवधारणा मानचित्र की, ठीक है, अवधारणा मानचित्र की अवधारणा आ, किसके द्वारा दी गई थी, तो आपको याद रखना ये दी गई थी ऑसू बेल के द्वारा, ठीक है, ऑसू बेल के द्वारा दी गई थी अवधारणा मानचित्र की अवधारणा, ठीक है। और मन मानचित्रण या मन मानचित्र की अवधारणा किसके द्वारा, तो टॉनी बुजान के द्वारा। कब दी गई, तो 1960 में दी गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा शिक्षण शिक्षण को प्रभावित करने वाला कारक है, ठीक है, कारक है। तो जो सही आंसर है इसका वो है ऑप्शन नंबर डी, ठीक है, उपयुक्त सभी। शिक्षक की योग्यता भी जो है शिक्षण को प्रभावित करती है, शिक्षण का कौशल भी जो है शिक्षण को प्रभावित करता है, कक्षा का वातावरण भी जो है प्रभावित करता है शिक्षण को। और सही जो आंसर हो गया ऑप्शन नंबर डी, ठीक है। अगर शिक्षक कम पढ़ा लिखा होगा तो शिक्षण प्रभावी नहीं होगा छात्रों पर, और शिक्षण का कौशल अगर अच्छा नहीं है तो जो छात्र हैं वो सही से पढ़ नहीं पाएंगे, और कक्षा का वातावरण तो सबसे Important है, अगर ये सही नहीं होगा तो छात्र नहीं पढ़ पाएंगे। तो ये सभी आंसर है हमारा।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा शिक्षण सहायक सामग्री के चयन को प्रभावित करने वाला कारक है? ठीक है, शिक्षण सहायक सामग्री के चयन को प्रभावित करने वाला कारक कौन सा है? ठीक है, तो देखिए शिक्षार्थियों का स्वभाव, ठीक है, ये भी कहीं ना कहीं शिक्षण सहायक सामग्री के चयन को प्रभावित करता है और शिक्षार्थियों की संख्या भी जो है कहीं ना कहीं प्रभावित करती है। आप पूछेंगे कैसे? ठीक है, तो मैं बता दूं, जैसे कि अगर मान लो दस स्टूडेंट्स हैं, ठीक है, दस स्टूडेंट्स हैं तो आप इन्हें जो है वाइट बोर्ड पर पढ़ा सकते हैं या फिर कॉपी पे ही एक्सप्लेन कर सकते हैं। लेकिन अगर यही एक हज़ार स्टूडेंट्स हैं तो शायद आप इस ये जो सामग्री है शिक्षण की, इसका इस्तेमाल ना कर पाएँ। ठीक है, ये तकनीक कह सकते हैं इसे, इसका इस्तेमाल ना कर पाएँ। ठीक है, तो हम कह सकते हैं कि शिक्षार्थियों की संख्या जो है वो भी प्रभावित करती है शिक्षण सहायक सामग्री सामग्री के रूप में। ठीक है ना, तो सही आंसर है ऑप्शन नंबर डी, शिक्षण का उद्देश्य भी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, समाचार पत्र के संदर्भ में संप्रेषण में प्रतिपुष्टि यानी कि फीडबैक का अर्थ कहा जाता है। अर्थ कहा जाता है तो किसे कहा जाता है? तो सही जो आंसर है इसका वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। ठीक है, संपादकीय पत्र को कहा जाता है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, सूचना के अनौपचारिक हस्तांतरण को क्या कहते हैं? गपशप, ग्रेप वाइन, प्रत्यक्ष संप्रेषण या फिर क्षैतिज संप्रेषण। तो सही जो आंसर हो जाएगा उसका आंसर होगा option number B, grape vine कहते हैं इसे हम लोग। ठीक है, ग्रेप वाइन कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, संप्रेषण के लिए, देखिए वीडियो पसंद आ रही हो तो लाइक जरूर करना, क्योंकि आपके लाइक पे ही डिपेंड होती है अगली वीडियो। ठीक है, तो आप लोग वीडियो को काफ़ी पसंद करते हैं, इसलिए जो है रेगुलर इस टाइप की वीडियो जो है आपके लिए लाई जा रही है और ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। आपने अगर टॉपिक्स नहीं पढ़ रखे हैं अच्छे से और अगर पढ़ भी रखे हैं तो भी जो है आपके इस वीडियो से कंसेप्ट अच्छे से क्लियर होंगे। आप ये जान सकते हैं कि आपकी तैयारी जो है वो किस प्रकार की है। ठीक है, तो इसलिए हमने इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो है इसमें रखे हैं सारे। क्वेश्चन यह है कि संप्रेषण के लिए व्यक्तिगत स्वतंत्रता और भौतिक पर्यावरण का उपयोग किस उपयोग किया जाना क्या कहलाता है? ठीक है, क्या कहलाता है? तो इसे हम कहते हैं प्रोक्टोमिक्स कहते हैं इसे हम। ऑप्शन नंबर बीस का करेक्ट आंसर है प्रोक्टोमिक्स। ठीक है, ऑप्शन नंबर बीस का करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, शिक्षण अधिगम प्रक्रिया की महत्वपूर्ण सोशल नेटवर्किंग साइट कौन सी है? सोशल नेटवर्किंग साइट कौन सी है? तो देखिए फेसबुक सोशल नेटवर्किंग साइट है, ट्विटर भी है, ऑर्कुट भी है, लेकिन वर्ड प्रोसेसर नहीं है। ठीक है, ऑप्शन नंबर डी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, option number D word processor. और भी कई प्रकार की सोशल नेटवर्किंग साइट्स हैं, जैसे कि यूट्यूब हो गया, ठीक है ना, पोस्ट कार्ड हो गया, पोस्ट कास्ट हो गया, ठीक है, और उसके बाद पॉडकास्ट कहते हैं इसे, और विकीपीडिया हो गया। हालांकि ये सोशल मीडिया साइट नहीं है, लेकिन फिर भी शिक्षण अधिगम की प्रक्रिया में काफ़ी सहायक होती है, ठीक है। ब्लॉग्स हो गए, ठीक है, ब्लॉग्स हो गए, और उसके बाद फ्लिकर हो गया, ठीक है। ये सारे के सारे जो हैं सोशल मीडिया या कहें ये सोशल नेटवर्किंग साइट्स हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मानव विकास सूचकांक के मापन के आधार में शामिल नहीं है। ठीक है, मापन के आधार में शामिल नहीं है। देखिए मानव विकास सूचकांक जो है ये तैयार किया जाता है यूएनडीपी के द्वारा, यूनाइटेड नेशन डेवलपमेंट प्रोग्राम, संयुक्त राष्ट्रीय विकास कार्यक्रम इसका फुल फॉर्म है। 1990 से जो है ये अपनी सूची जारी करता आया है यूएनडीपी। हर साल जो है ये ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स जो है वो जारी करता है। और किन बेस, किस बेस पे तैयार करता है ये, तो ये देखा जाता है हर एक देश की शिक्षा व्यवस्था, जीवन प्रत्याशा दे, देखी जाती है और प्रति व्यक्ति आय, ठीक है, प्रति व्यक्ति आय भी इसमें देखी जाती है, ठीक है। जबकि रोजगार जो है ये आय इस तरफ आएगा, ठीक है, रोजगार जो है इसमें नहीं देखा जाता। ऑप्शन नंबर डी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, क्योंकि इसमें पूछ रहा है कि सूचकांक के मापन के आधार में शामिल नहीं है, तो शामिल नहीं है वो है रोजगार, ठीक है, जबकि ये तीनों के तीनों शामिल हैं। सन 1990 से जो है यूएनडीपी के द्वारा जो है मानव विकास सूचकांक प्रतिवर्ष जारी किया जाता है। इस वर्ष जो भारत की रैंकिंग रही वो रही 131वीं, ठीक है, 131वीं। टॉप पे कौन सा रहा? टॉप पे रहा नॉर्वे, ठीक है, और एकदम लास्ट में कौन रहा तो नाइजर, ठीक है, नाइजर। तो इस तरीके से आ, आज की वीडियो में इतना ही। आई होप ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया हो तो लाइक ज़रूर करें और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो ज़रूर कर लें, ताकि ऐसी वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको टाइम टू टाइम मिलते रहे। सो हम मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching this video.